सबसे पहले तो मीटियोवाले को दन्यवाद जो आप ने आप जो शोर्ट नोटीस पे आप यहाँ पर आए हमारे प्रेस कॉन्फरेंस बुलाने का मकसद यही था कि जो आप जो रिसनली जो कारगील यूनियन ने जो प्रेस कॉन्फरेंस बुलाया उसमें बहुत सारे गलक फेमिया फेला रहा है उसके वज़ा से ले और कारगील के बीच में बहुत सारे तनातनी हो रहा है और यहां पर ऍचाओंध और कौछ राभी रिख अशंकतर है कि जो लेकर गील के बीच में कुछ नहीं होना चाहिए वैसा भी हो सकता है जगरा हो या कुछ तर्ण हो तना दनी हो उसका एक केवल हाई कोट का यही कहना है कि जो आप रिप्रेजेंटेटिटिव जो करगिल टेक्सी यूनियन ने जो दिया है वन टू फाइफ जो भी हमारे है जो हमारे एड्मिनिस्टेशन को उनको बुलाए कि इनको गोर करे और इस पे स्टेडिस करे कि क्या हो रहा है उसका रिपोर्ट दे ऐसा कुछ है नहीं जो ओडर इसमें वो लोग सेलेबरेशन कर रहे है कि हमें ये मिल गया वो मिल गया हमें इनरूट जाने का ये प्रमिशन मिल गया कोई ओडर मिल गया ऐसा कुछ ओडर इसमें नहीं है ये गलत फेमी फैला रहा है जो कारगिल के टेक्सी यूनियन जो है औ पछेंगें और यहां पर आके तमासा करना चाहते हैं यह जो ले और कारील्वासरिसंस यहां पर करनाचा था हो तो हम नहीं चाहते कि ऐसा कुछ हो इसलिए हम यो अी पब्लिक को यह दिखा रहे हैं कि यह जो और है इसमें कुछ भी हाई कोट ने कुछ ओडर नहीं दिया है जो इन रूट उनको जाने की पर्मिशन कुछ नहीं दिया हुए केवल एड्मिनिस्टेशन पर छोड़ा हुआ है और दूसरा है कि जो वो लोग ये जो हमारी पाशा साब और जो टेक्सी यूनिन के प्रेजेडेंट है वो ल दूसरा है कि जो मुझे ये लगता है कि उसमें कि ये टेक्सी यूनिन का कोई इशू नहीं है वो मैलाफाइट इंटेंशन से ये सब कुछ कर रहा है तो आपको मैं दिखाना चाहता हूं कि जैसे टेक्सी यूनिन और ले टेक्सी यूनिन और कारगिल टेक्सी यूनिन जो ह वो दोनों mutual understanding पे, mutual agreement पे चल रहा है, जैसे आप देख सकते हैं, 2005 के, 2015 के जो agreement है, इसमें साव लिखा हुआ है कि आपका ले और कारगील के दोनों टेक्सी यूनिन के प्रेजिडेंट का साइन है, जनरल सेक्टरी का साइन है, इसमें लिखा हुआ है कि आप अपने अपने बिस् agreement चल रहा है, वो तब की डियोकोम साब के अंडर में, डिसी, ले डिसी और कारगील डिसी के अंडर में ये सारा कुछ agreement हुआ है, तो इसी मुताबिक अभी तक चल रहा है, आगे भी हम आशा करते हैं कि उसी agreement के मुताबिक चले, केवल ये टेक्सी यूनिन का agreement नहीं है, यहा के आप, क बश्याव कोगील दिस्टिक में देखिक हमें अवह जो कि प्रफमगे ऐन देखिक हमें, इस को सी कजा तो इसी अचनु कोई को आप एशैने का कैसा। अ किमें इस घ्ला करते हैं कि आप, क half कर आफा बशित करने को अब का। अब लोका लिह टेक्सी उनियन का खासकर नएक्स टेजम अब क्या रहेंगा कि करगल टेक्स उनियन का बार बार इल्जाम यह की परमिट होने के बावजूद जो है इन रूट में जाने नहीं दे रहा है और कल जिस तरह से हाई कोर्ट के और के बाद की और इसको आप इस वाक्त कलिरिफिकेशन दे रहे हैं तो नेक्स स्टेप आप उनको क्या रहे हैं अब टक्या रहे हैं कि अब टक जब से ट्रेक्सि यूनियन बनाये तब से इनरूट नहीं जल रहे हैं अभी नहीं चलेंगे क्यूंकि आप देखो उनकर पैस कोन था खूरमिदे आपक ख्य сложно सब कर्मीदे जो कारगिल डिस्टिक में चलेंगे हमारे पास ले लेंग ले ले डि हमारा प्रशुर्गा का मिस आईट्रूरेट कर रहे हैं उनके खिलाब भी हम कोड बेजाएंगे। वह हम स्ट्रिप उझाने वाले हैं। जिस तरह हमें छुनने में यह है कि वह जो हमके जुआ हाँ। ठो पंगों भी जा रहा है लुपरा भी जा रहा है तो क्या कहा है यह जो है उनका मतलब की ऐसा intention है कि ये ले वर्यू सिस कारगिल करने के कोशिश कर रहे है ये नहीं चाहते कि आमन हो, शांति हो यहां पर सब मिल जूल कर रहे सब बिस्निस करें यह नहीं चाहते कि यहां के जो अमन शांती है उसको बंग करने के लिए यहां के जो बिस्निस है उनको ठब करने के लिए है वो लोग ऐसा ऐसा सोच रहे तो हम ऐसा होने नहीं देंगे हम administration को request करते कि जो लोग यह ऐसा कुछ करने की कोशिश कर रहे आप लोग देखिये इनको पकड़िये और इनको सबक सिखाए नहीं तो आप इनके जो high court की यह इसमें तो कहीं भी नहीं लिखाए कि आप नुब्रा जा सकते हो पेंगंग जा सकते हो अगर इसमें कुछ भी अगर आप लोग ऐसे ही कुछ मेलफाइट इंटेंशन के कारण आप नुब्रा पेंगंग जाने की जित करोगे आगे जाके कुछ भी होगा हमारा union कोई जिम्यवार नहीं लेंगा आपको नहीं लगता है कि इस वक्त भी इशू फिर से उठा है डालॉग करने के ज़रूद नहीं है दोनों यूदेंशन को नहीं है बट यह की डालॉग करके फैदा ही कि है जो टूटाजन फिफ्टीन में एग्रिमेंट बना है उस पे आप उतर नहीं रहे हो आप फिर बात करने का क्या फैदा है और जो टूटाजन फिफ्टीन में जो एग्रिमेंट बना है उस पे तो आप बात करो हम करने के लिए तायर है अब्धिनिस्टरेशन क्या रोल प्ले कर सकते है अमन हो शांती हो हम भी चाहते है कि एड्मिनिस्टरेशन का भी ड्यूटी यही है कि यहां पर law and order maintain हो क्या message हम यह message देना छाहते हैं कि हमारा बिसन्स है बहुत अच्छा चल रहा है और लोग भी हमें कारगील के लोग हैं बहुत अच्छे हैं लेकि हमें जो लोग हैं लेकि बहुत आमन तेख़ो हैं और दोनों Union के बीच में भी अच्छा रिलेशन है आप बीगार नहीं जातें जो किंठिया थनीर दक आरो